प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे T kab silent hota hai। यदि T के बाद सी एच होगा तो T silent hota hai। यदि T के बाद सी एच होगा तो T silent होगा। उदाहरण के लिए देखिए, T के बाद सी एच हो तो T silent hota hai। जैसे बैच, यहाँ T के बाद सी एच है तो T को नहीं पढ़ा जा रहा है, इसलिए इसे पढ़ते हैं बैच। और दूसरा है कैच, यहाँ T के बाद सी एच है तो सी एच को नहीं पढ़ा जा रहा, इसलिए इसे पढ़ते हैं कैच। तीसरा है मैच, यहाँ भी वही रूल वही नियम लागू होता है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.